जिले में बाइकर्स गैंग का अतंक जारी पूर्व जिला पंचाय सदस के बेटे और बतीजे पर हुआ जानलेवा हमला मोटर साइकल लूट कर हुए फरार बता देंगी बाइकर्स गैंग के बदमाशों ने इन दिनों जिले में उत्पात मचा रखा है लेकिन किसी भी मामले में रीवा पुलिस को कुछ खास सपलता नहीं हासिल हुई है बीती रात्री बाइकर्स क्याएं कि बदमाशों ने सिर्माओर थानाच शेत्र के ग्राम मरेला के समीब दो यूबकों पर प्राणगा तक हमला करते हुए 50 जार उर्पे सहित उनकी बाइक लूट कर फरार हो गए गायलो कोबचार के लिए रीवा के संजय गांदी स्पताल में भरती कराया गया है वहीं सिर्माओर पुलिस अग्यात बदमाशों की तलाश में जुड़ गई है गटना की संबन ने पूर जिला 25 सदस विश्वनाज साहू ने जानकारी देते हुए बताया कि उनका पुत्र विपिन और भतीजाज सिद्धमणी साहू इलावाद मोटर पंप बनवाने गए हुए थे जहां से बीती रातरी बाइक से दोनों वापस आ रहे थे इसी दोरान रातरी तकरीवन 9 वजे जैसे ही सिर्माओर थानर छेतर के ग्राम मरेला के समीप पहुँचे तबी बाइक से आये 4-5 की संख्या में अग्यात बदमाशों ने उन्हें रोक लिया और जब तक दोनों कु बतीजे को होश आया तो उसके दोरा आसपास के बने घरों में जाकर घटना के संबन में जानकारी दी गई जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुँच और दोनों घायलों को उपचार के लिए सिर्मा और स्वास्त केंद ले जाया गया जहां से दोनों को रीवा रेपर कर दि शुरू कर दिए प्रस्तुत है पूर जिला पंचाई सदस्य विस्वनास साहु से प्राप्त जानकारी कांश में फोन लगाया फोन नहीं हुआया तब मुझे संका हो इसके बाद ये इनको इनकी गारी छुड़ा के ले गए हैं और चार पांच लोगों की संख्या में वो लोग थे मार पीट्टों ही विहोस पड़े थे इसके बाद जो सोटा वाला वतीजा था उसको कम चोट थी किसी बहाने से उटके लोगों को बताया सौनमबार आई पुलिस आई फिर्माओर गए फिर्माओर तेरे फर्क ये हमारे लड़कर की बहुत ना जीज़ी दो लोग थे कौन से थाना चेट में घटना घटी है फिर्माओर आप पूर में जिला पंचायत अद्धिक चिज़त थे सद्ध चिसवार सिस्वार नमबर घटना वाल किया था अधिस्वारा है या उस संसाभि में लड़के का नाम विएं अधे बतीजे और बतीजे का बतीजे का नाम के लिए रहता है